अगर लहसुन की कीमत की बात करें तो कुछ ही हफ्तों में यह एक सौ रुपये से बढ़कर तीन सौ रुपये प्रति किलो होने वाली है। लहसुन के दाम बढ़ने के कई कारण बताए जा रहे हैं, लेकिन अगर मुख्य कारण की बात करें तो वह है लहसुन का कम उत्पादन। लहसुन की खेती सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में की जाती है, लेकिन पिछले साल लहसुन का उत्पादन करीब आठ फीसदी कम हुआ है। लहसुन की फसल में किसानों को वर्षों से घाटा हो रहा था, जिसके कारण उन्होंने लहसुन की खेती कम कर दी और इसी वजह से लहसुन के दाम आसमान छू रहे हैं। लहसुन व्यापारियों का कहना है कि लहसुन की नई फसल बाजार में आने के बाद ही लहसुन की कीमत कम होने की संभावना है। बारिश के कारण फसलों की रोपाई में भी समय लग गया है, इसलिए नई फसल के आने में देरी हो रही है। लहसुन की कीमतें खरीफ की फसल आने के बाद ही कम होंगी। इसका मतलब है कि फरवरी के अंत तक लहसुन की कीमतों में कुछ कमी आ सकती है। इसके बाद सितंबर माह में लहसुन की कटाई की जाती है। इसके अलावा रबी सीजन के लहसुन की बुआई सितंबर से नवंबर के बीच की जाती है, जबकि इसकी कटाई मार्च में की जाती है। लेकिन इस बार रबी सीजन की फसल लगाने में देरी हुई है, जिसके कारण कीमतों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। देश में सर्वाधिक लहसुन का उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। यह राज्य देश के कुल इकतीस दशमलव छह चार लाख टन लहसुन उत्पादन का बासठ दशमलव आठ पाँच प्रतिशत पैदा करता है। लेकिन इस साल मध्य प्रदेश और उत्तर भारत के राज्यों में मानसून में देरी के कारण लहसुन की बुआई में देरी हुई है। इसलिए खरीफ लहसुन सितंबर माह के बजाय नवंबर के अंतिम सप्ताह में बाजार में आया। वहीं यह जनवरी महीने तक ही पूरी तरह से बाजार में उपलब्ध होगी। Bureau report, market times TV.